कल हम लोगों ने राष्ट्रीय घटनाक्रम के बारे में पढ़ा था और आज के वीडियो में हम लोग अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं को कवर करेंगे। तो शुरू करते हैं। पहला है वर्ष 2024 के कॉप 29 संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन की मेजबानी किस देश द्वारा की जाएगी? तो ये सम्मेलन 11 से 12 22 नवंबर 2024 तक अजरबैजान में किया जाएगा। तो सही जवाब होगा अजरबैजान। अगला है नवंबर 2024 में आयोजित होने वाली यूरोपीय हाइड्रोजन सप्ताह के लिए किसे विशेष भागीदार घोषित किया गया है? तो इसका सही जवाब है भारत। श्रीलंका की नए प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ग्रहण किया है? तो देखेंगे 24 सितंबर 2024 को श्रीलंका की नए प्रधानमंत्री के रूप में हरिनी अमरसूर्या ने जो है शपथ ग्रहण किया है। अगला है श्रीलंका के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो 23 सितंबर 2024 को श्रीलंका के नए राष्ट्रपति अनुरा दिसानायके बने हैं। आगे देखते हैं, अमेरिका यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर दो नए भारतीय वाणिज्य दूतावासों की स्थापना किए जाने की घोषणा की है? तो ये है बोस्टन एवं Los Angeles, America. Thiruvalluvar chair of Tamil studies की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो यह स्थापना ह्यूस्टन विश्वविद्यालय में की जाएगी। आगे देखते हैं, भारत किस देश के सहयोग से अपना पहला राष्ट्रीय सुरक्षा सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन प्लांट स्थापित करेगा? तो ये करेगा अमेरिका के सहयोग से। आगे देखते हैं, इस प्लांट द्वारा उत्पादित चिप्स का प्रयोग कहाँ किया जाएगा? तो इस प्लांट द्वारा उत्पादित चिप्स होगा, इसका प्रयोग जो है सैन्य हार्डवेयर एवं संवेदनशील दूरसंचार नेटवर्क में किया जाएगा। आगे देखते हैं, व्यक्तिगत उपस्थिति यानी कि इन पर्सन वाले चौथे क्वाड लीडर समिति का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इस समिति का जो आयोजन था वो इक्कीस सितंबर 2024 को विलमिंगटन डेलावेयर अमेरिका में किया गया था। समग्र रूप से यह क्वाड लीडर समिति यानी कि वर्चुअल समिति को शामिल करते हुए यह कौन सा संस्करण था? तो याद रखिएगा ये छठा संस्करण था। आगे है, हिंद प्रशांत क्षेत्र में कैंसर के बोझ को कम करने के उद्देश्य से क्वाड देशों ने किस पहल को लॉन्च किया है? तो इस पहल का लॉन्च नाम जो है वो है कैंसर मूनशॉट इनिशिएटिव। वर्ष 2025 में अगले क्वाड लीडर समिति का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो ये आयोजन जो है भारत में होगा। भारत, अमेरिका, जापान के तटरक्षक बलों और ऑस्ट्रेलिया के बॉर्डर फोर्स द्वारा किस मिशन को लॉन्च किया जाएगा? तो इस मिशन का ना, जो नाम होगा वो होगा प्रथम quad at sea ship observer mission.
हिंद प्रशांत क्षेत्र में अंतर संचालनीयता में सुधार लाने हेतु यह मिशन कब लॉन्च किया जाएगा? तो इस मिशन को जो है वर्ष 2025 में लॉन्च किया जाएगा। आगे देखते हैं, क्वाड देशों द्वारा हिंद प्रशांत क्षेत्र में प्रशिक्षण के लिए नई क्षेत्रीय समुद्री पहल की घोषणा की गई है, तो इसका नाम है मैत्री। मेलबर्न विश्वविद्यालय के पहले मेलबर्न वैश्विक केंद्र का शुभारंभ कहां पर किया गया? तो इसका शुभारंभ 17 सितंबर 2024 को नई दिल्ली में किया गया था। और इस केंद्र का क्या नाम है? तो इस केंद्र का नाम है मेलबर्न ग्लोबल सेंटर दिल्ली। अगला प्रश्न है, जॉर्डन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो 15 सितंबर 2024 को जॉर्डन के जो नए प्रधानमंत्री बने हैं उनका नाम जो है वो है जाफर हसन। आगे देखते हैं, टाइफून यागी से प्रभावित देशों को मानवीय सहायता प्रदान करने के लिए भारत ने कौन सा अभियान लॉन्च किया? तो इस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन सद्भाव। एक पूर्ण सदस्य के रूप में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला 101वां देश कौन बना है? तो सितंबर 2024 में 101वां देश जो बना है आईएसए का, तो वो नेपाल बना है। वर्ष 2024 की टाइम पत्रिका की एआई क्षेत्र के विश्व के 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में किन प्रमुख भारतीयों को शामिल किया गया है? तो इनमें शामिल होने वाले भारतीय हैं अश्विनी वैष्णव जो केंद्रीय मंत्री हैं, नंदन नीलकेणी और अभिनेता अनिल कपूर। अगला प्रश्न है, किन देशों या क्षेत्रों ने कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर पहली कानून रूप से बाध्यकारी अंतर्राष्ट्रीय संधि पर हस्ताक्षर किए? तो ये देश थे अमेरिका, यूरोपीय संघ, United Kingdom, Andorra, Georgia, Iceland, Norway, Moldova, San Marino और इजराइल। अंतर्राष्ट्रीय सौर महोत्सव 2024 का आयोजन कहां पर किया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय सौर महोत्सव 2024 का आयोजन 5 से 6 सितंबर 2024 को नई दिल्ली में आयोजन किया गया था। और यह आयोजन किसके द्वारा हुआ? तो यह आयोजन अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के द्वारा किया गया, याद रखिएगा। पहला प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली ने कहां पर अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर खोला है? तो देखेंगे भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली ने अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर जो है ये अबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात में खोला है। आगे है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के विजन के अंतर्गत कौन सा विश्वविद्यालय भारत में एक परिसर की स्थापना करेगा? तो ये विश्वविद्यालय होगा साउथहैम्पटन विश्वविद्यालय, यूनाइटेड किंगडम। आगे है, किस देश ने हनुमान जी की 90 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया? तो अगस्त 2024 में इसका अनावरण जो हुआ था ये अमेरिका में किया गया था।
इस प्रतिमा का नाम क्या रखा गया है? तो इस प्रतिमा का नाम स्टैचू ऑफ यूनियन रखा गया है, यानी कि एकता की मूर्ति। आगे है, किस मंदिर में बजरंगबली की प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा की गई? तो इस मंदिर का नाम है अष्टलक्ष्मी मंदिर। आगे है, भारत और डेनमार्क में कहां पर स्वच्छ नदियों पर स्मार्ट प्रयोगशाला यानी कि एस एल सी आर का अनावरण किया? तो सही जवाब होगा वाराणसी। यह प्रयोगशाला किनके बीच की एक त्रिपक्षीय अनूठी पहल है? तो ये जो पहल है वो भारत सरकार और आई I T B H U और डेनमार्क सरकार के बीच की गई है। आगे है, तीसरे वॉइस ऑफ ग्लोबल शिखर साउथ शिखर सम्मेलन की मेजबानी वर्चुअली यानी कि आभासी रूप से किस देश के द्वारा की गई? तो सही जवाब होगा अपना भारत। इस सम्मेलन की विषय यानी कि थीम क्या थी? तो इस सम्मेलन की विषय या थीम थी एक सतत भविष्य के लिए एक सतत ग्लोबल साउथ। थाईलैंड की संसद द्वारा किसे नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब होगा पेंटागेटार्न सिनावात्रा। आगे है, किस देश द्वारा भारत के साथ अनुसंधान और सांस्कृतिक सहयोग के लिए मैत्री अनुदान की घोषणा की गई? तो ये है ऑस्ट्रेलिया। आगे देखते हैं, भारत किस देश में अपने राजनयिक संबंधों को मजबूत करने के लिए वाणिज्यिक दूतावास खोलेगा? तो इसका सही जवाब होगा न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड में कहां भारत का वाणिज्यिक दूतावास खोला जाएगा? तो ये जो वाणिज्यिक दूतावास है ये न्यूजीलैंड के ऑकलैंड शहर में खोला जाएगा, ये भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, किस देश के दो विश्वविद्यालयों ने गुजरात के गिफ्ट सिटी में अपने कैंपस स्थापित किए हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑस्ट्रेलिया। और ये दो विश्वविद्यालय कौन है? तो ये है डिकिन विश्वविद्यालय और वोलोंगोंग विश्वविद्यालय। अगला प्रश्न है, पांच कार्यकालों के लिए बांग्लादेश की प्रधानमंत्री रही शेख हसीना वाजेद ने किस कारण से अपने पद से इस्तीफा दे दिया? तो इसका जवाब होगा व्याप्त हिंसक छात्र का विरोध। संयुक्त राष्ट्र कमान में शामिल होने वाला अठारहवां देश कौन बन गया है? तो अगस्त 2024 में ही जर्मनी जो है ये संयुक्त राष्ट्र कमान में शामिल होने वाला अठारहवां देश बन गया है। अगला है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान companion of the order of Fiji से सम्मानित किया गया? तो ये सही जवाब होगा फिजी देश। अगला है, यूनेस्को की विश्व विरासत समिति का छियालीसवां सत्र कहां पर आयोजित किया गया? तो इसका सही जवाब होगा नई दिल्ली, भारत। आगे है, यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल होने वाला भारत का तिरालीसवां स्थल कौन है? तो ये है मोइदुस, यानी कि अहोम राजवंश की टीला दफन प्रणाली जिसे मोइम्स कहते हैं।
आगे है हेनले पासपोर्ट सूचकांक 2024 के अनुसार भारत कौन से स्थान पर है? तो 2024 में हेनले पासपोर्ट सूचकांक में भारत जो है ये इक्यासीवें स्थान पर है। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट किसका बन गया है? तो ये जो है देश बन गया है, ये सिंगापुर बन गया है। आगे है, बैंकॉक में आयोजित एशियाई आपदा तैयारी केंद्र यानी कि एशियन डिजास्टर प्रीपेयर्डनेस सेंटर की बैठक में किसने वर्ष 2024-25 के लिए एशियाई आपदा तैयारी केंद्र की अध्यक्षता संभाली? तो ये अध्यक्षता भारत ने की थी, याद रखिएगा। किसको एस्टोनिया का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो देखेंगे 23 जुलाई 2024 को एस्टोनिया का नया प्रधानमंत्री क्रिस्टन मिसल को नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, भारत के पहले समुद्र पारी यानी कि ओवरसीज जन औषधि केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये 17 जुलाई 2024 को मॉरिशस में किया गया। वर्ल्ड क्राफ्ट काउंसिल यानी कि AISBL द्वारा किस भारतीय शहर को आधिकारिक रूप से WCC यानी कि वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी घोषित किया गया? तो ये जो राज्य है ये है शहर श्रीनगर, जम्मू और कश्मीर। अगला प्रश्न है, अब तक कुल कितने भारतीय शहरों को वर्ल्ड क्राफ्ट सिटी घोषित किया गया है? तो कुल संख्या इनकी है 4, जिसमें मामल्लपुरम तमिलनाडु, जयपुर राजस्थान, मैसूर कर्नाटक और चौथा है श्रीनगर। अगला है, किस शहर में स्थित ग्रेविन वैक्स संग्रहालय द्वारा बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान के सम्मान में सोने के सिक्के जारी किए गए? तो सही जवाब होगा पेरिस, फ्रांस। अगला प्रश्न है, केंद्रीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहां पर भारत मॉरिशस मैत्री उद्घाटन, उद्यान का जो है उद्घाटन किया? तो ये जो उद्घाटन किया गया मैत्री उद्यान का, ये जो है पोर्ट लुइस मॉरिशस में किया गया है। आगे है, गेमी टाइफून ने हाल ही में किन देशों में प्रमुख रूप से तबाही मचाई? तो देखेंगे जुलाई 2024 में गेमी टाइफून ने ताइवान और फिलीपींस में व्यापक रूप से तबाही, तबाही जो मचाई थी। और यह किस प्रकार का चक्रवात है? तो ये उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, यह भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, किस देश ने अपना पहला व्यापक जलवायु परिवर्तन कानून पारित किया? तो सही जवाब होगा दक्षिण अफ्रीका। नीदरलैंड का नया प्रधानमंत्री कौन बना है? तो 2 जुलाई 2024 को नीदरलैंड के नए प्रधानमंत्री डिक सूफ बने हैं, ये भी याद रखिएगा। पशुपालन पर कार्बन टैक्स लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन बन गया है? तो जुलाई 2024 में पशुपालन पर कार्बन टैक्स लगाने वाला पहला देश डेनमार्क बन गया है, ये भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न, संयुक्त राष्ट्र द्वारा अफगानिस्तान पर विशेष दूतों की तीसरी बैठक कहां पर आयोजित की गई? तो ये बैठक दोहा कतर में जो है इसका आयोजन किया गया।
अगला प्रश्न, वर्ष 2024-25 की अवधि के लिए एशियाई आपदा तैयारी केंद्र यानी कि ए एशियन डिजास्टर प्रीपेयर्डनेस सेंटर का अध्यक्ष कौन बना? तो ये जो है भारत बना था, ये भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रूस यात्रा के दौरान उन्हें रूस के किस सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये था order of Saint Andrew the Apostle. Panama का नया राष्ट्रपति कौन बना है? तो 1 जुलाई 2024 को पनामा के नए राष्ट्रपति जोस राउल मुलिनो बने हैं। अगला प्रश्न, भारत की अध्यक्षता में कोलंबो प्रोसेस की प्रथम बैठक कहां पर संपन्न हुई? तो यह बैठक 28 जून 2024 को जेनेवा में संपन्न हुई थी। अगला प्रश्न, उत्तर अटलांटिक संधि संगठन यानी कि नाटो का महासचिव किसे नियुक्त करने का निर्णय लिया गया है? तो 26 जून 2024 को मार्क रूट यानी कि जो नीदरलैंड के प्रधानमंत्री हैं, इन्हें नाटो का महासचिव नियुक्त करने का निर्णय लिया गया है। अगला प्रश्न है, किस विश्वविद्यालय ने संत तिरुमंगई अलवर की लगभग 500 वर्ष पुरानी कांस्य मूर्ति को भारत को लौटाने पर सहमति जताई है? तो ये है ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय। अमेरिका, भारत, दक्षिण कोरिया, जापान और यूरोपीय संघ ने मिलकर किस गठबंधन के गठन की घोषणा की है? तो इसका नाम है बायो फार्मास्यूटिकल अलायंस। अगला प्रश्न है, वैश्विक ऊर्जा सूचकांक, वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2024 किसने जारी किया था? तो 19 जून 2024 को वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक विश्व आर्थिक मंच ने जारी किया है। और वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2024 में शीर्ष स्थान पर कौन सा देश है? तो इसमें शीर्ष स्थान पर स्वीडन है, जबकि भारत को तिरसठवां स्थान बना है, मिला है। ये भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। मर्सर द्वारा जारी cost of living city ranking 2024 के अनुसार विश्व में सबसे महंगा शहर कौन है? तो ये है हांगकांग। अगला प्रश्न है, पचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहां पर किया गया? तो ये आयोजन 13 से 15 जून 2024 को अपुलिया, इटली में किया गया था। अगला प्रश्न, ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2024 किसके द्वारा जारी की गई? तो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2024 जो है विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी की जाती है। अगला प्रश्न, विश्व लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2024 के अनुसार पूर्ण लैंगिक समानता हासिल करने में विश्व को कितना समय लगेगा? तो यह समय लगेगा 134 वर्ष। यूक्रेन शांति शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहां पर किया गया? तो यूक्रेन शांति शिखर सम्मेलन का जो आयोजन 15-16 जून 2024 को जो है स्विट्जरलैंड में किया गया था। समलैंगिक विवाह को मान्यता देने वाला पहला दक्षिण पूर्व एशियाई देश कौन बना? तो ये बना थाईलैंड। अगला है, पीटर पेलेग्रिनी ने किस देश के राष्ट्रपति का पद ग्रहण किया है? तो इन्होंने जो है स्लोवाकिया के राष्ट्रपति का पद ग्रहण किया है।
Judith Suminwa Tuluka किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? तो ये बनी है कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य की। अगला प्रश्न है, संयुक्त राज्य अमेरिका ने किस देश को अपना प्रमुख गैर नाटो सहयोगी नामित किया है? तो ये इसका सही जवाब होगा केन्या। पाकिस्तान के साथ किन देशों को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य रूप में निर्वाचित किया गया है? तो ये है सोमालिया, पनामा, डेनमार्क और यूनान। बायो इंटरनेशनल कन्वेंशन 2024 का आयोजन कहां पर किया गया? तो ये आयोजन सैन डिएगो यूएसए में इसका किया गया था। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स 2025 में किस विश्वविद्यालय को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये है Massachusetts Institute of Technology USA. अगला प्रश्न, शांगरी ला संवाद का इक्कीसवां संस्करण कहां पर संपन्न हुआ? तो ये संपन्न हुआ था सिंगापुर में। अगला प्रश्न, सतहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा कहां पर जो है इसका आयोजन किया गया? तो इसका आयोजन जो है जेनेवा स्विट्जरलैंड में किया गया था। रूस से लगते अपनी सीमाओं पर कितने नाटो देशों ने ड्रोन वाल बनाने की अपनी योजना की घोषणा की है? तो कुल छह देश हैं और ये छह देश कौन है? Lithuania, Latvia, Estonia, Poland, Finland और नॉर्वे। प्रथम काजा टीएफसीए शिखर सम्मेलन 2024 कहां पर आयोजित किया गया? तो ये जो इसका आयोजन जो हुआ था ये जाम्बिया में हुआ था। अगला प्रश्न, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय आलू दिवस कब मनाया गया था? 30 मई 2024। और किसके द्वारा अंतर्राष्ट्रीय आलू दिवस मनाए जाने की घोषणा की गई? तो ये है संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन यानी कि फूड ए ओ। टाइम 100 सबसे प्रभावशाली कंपनियां 2024 नामक सूची में भारत की कितनी कंपनियां शामिल हैं? तो इसमें जो है भारत की कुल 3 कंपनियां शामिल हैं, जिसमें रिलायंस इंडस्ट्रीज, टाटा ग्रुप्स और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया शामिल हैं। अगला प्रश्न, हार्वर्ड विश्वविद्यालय के साथ ऑनलाइन एमबीए प्रोग्राम शुरू करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय कौन है? तो ये है चंडीगढ़ विश्वविद्यालय। आगे बढ़ते हैं, हरून इंडिया आर्ट लिस्ट 2024 में किसे शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये मिला है भारतीय मूल के अनीश कपूर, जो लंदन यूके के हैं। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत को एक सौ छिहत्तरवां स्थान मिला है। किस देश ने विदेश मंत्रालय के लिए एआई संचालित डिजिटल प्रवक्ता विक्टोरिया सी का अनावरण किया? तो यह है यूक्रेन। किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में लाई चिंग ते ने शपथ ली है? तो 20 मई 2024 को लाई चिंग ते ने ये जो है ताइवान के राष्ट्रपति के रूप में नामित हुए हैं।
विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन 2024 कहां पर आयोजित किया गया? तो विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन रॉटरडैम नीदरलैंड में 13 से 15 मई 2024 के बीच इसका आयोजन किया गया। भारत और किस देश ने चाबहार में शाहिदी बेहेश्ती पोर्ट टर्मिनल के विकास के लिए दीर्घ अवधि के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो सही जवाब होगा भारत और ईरान। किन भारतीय कृतियों को यूनेस्को के memory of the world regional register में शामिल किया गया? तो यह है रामचरितमानस, पंचतंत्र और सहृदय लोक लोचन की हस्तलिपि। किस संस्थान ने यात्रा एवं पर्यटन विकास सूचकांक 2024 जारी किया? तो ये जारी किया था विश्व आर्थिक मंच ने। यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2024 में समग्र रैंकिंग में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को जो है उनतालीसवां स्थान मिला है। संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 24 मई को किस दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई है? तो ये होगा अंतर्राष्ट्रीय मारखोर दिवस। भारत ने किस अवधि हेतु कोलंबो प्रोसेस की अध्यक्षता ग्रहण की है? तो ये होगा वर्ष 2024 से 2026 तक। अगला प्रश्न, लिथुआनिया के राष्ट्रपति में राष्ट्रपति के रूप में कौन पुनर्निर्वाचित हुआ है? तो ये है गीटानास नौसेदा। अगला प्रश्न, मैक्सिको ने किस देश के साथ अपने कूटनीतिक संबंध समाप्त कर दिए हैं? तो ये है इक्वाडोर। विश्व सैन्य व्यय प्रकृति 2023 नामक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2023 में विश्व में सर्वाधिक सैन्य व्यय करने वाले शीर्ष देश कौन से हैं? तो ये हैं क्रमशः अमेरिका, चीन और रूस। आगे आते हैं, टाइम की वर्ष 2024 में 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में कितने भारतीय या भारतीय मूल लोगों ने जगह बनाई है? तो ये हैं 8 लोगों ने, जिनमें अजय बंगा, सत्य नडेला, आलिया भट्ट, साक्षी मलिक, देव पटेल, आसमा खान, प्रियंवदा नटराजन और जिगर शाह हैं। स्वर्ण की धूल उगलने के कारण खबरों में रहा माउंट एरेबस कहां पर अवस्थित है? तो ये है अंटार्कटिका में। आयरलैंड के सबसे युवा प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ये बने हैं साइमन हैरिस, जो 37 वर्ष की आयु में आयरलैंड के सबसे युवा प्रधानमंत्री बने हैं। आइसलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो अप्रैल 2024 में आइसलैंड के नए प्रधानमंत्री बजरनी बेनेडिक्टसन बने हैं। अगला प्रश्न, भारत सरकार ने हिंसाग्रस्त कैरिबियाई देश हैती से अपने नागरिकों को निकालने हेतु किस मिशन को संचालित किया था? तो ये था ऑपरेशन इंद्रावती।
अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ यानी कि आईटीयू ने किसको अपने डिजिटल इनोवेशन बोर्ड का सह अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो ये है भारत। पृथ्वी पर भूमि से सबसे दूरस्थ बिंदु पॉइंट नीमो तक पहुंचने वाले पहले व्यक्ति कौन बने हैं? तो ये बने हैं क्रिस ब्राउन। पॉइंट नीमो को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो ये है दुर्गमता का ध्रुव, ये भी याद रखिएगा। भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान order of the Druk Gyalpo किसे दिया गया? तो ये सम्मान 22 मार्च 2024 को भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया गया था। अगला प्रश्न, लोकतंत्र के लिए तीसरा शिखर सम्मेलन कहां पर आयोजित किया गया? तो ये सम्मेलन सियोल दक्षिण कोरिया में जो है इसका आयोजन किया गया। अगला प्रश्न, हरून ग्लोबल रिच लिस्ट 2024 के अनुसार विश्व का सर्वाधिक अमीर व्यक्ति कौन है? तो ये है एलन मस्क 231 मिलियन डॉलर के साथ। अगला प्रश्न, गर्भपात को संवैधानिक दर्जा देने वाला विश्व का पहला देश कौन बन गया है? तो ये बन गया है फ्रांस। अगला प्रश्न, किस देश में विश्व की पहले थ्री डी प्रिंटेड मस्जिद का अनावरण किया गया? तो ये है सऊदी अरब। अगला प्रश्न है, किस विश्वविद्यालय ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को डॉक्टर ऑफ सिविल लॉ की मानद उपाधि से सम्मानित किया? तो ये है मॉरिशस विश्वविद्यालय। अगला प्रश्न, फिनलैंड के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो देखेंगे 1 मार्च 2024 को फिनलैंड के नए राष्ट्रपति अलेक्जेंडर स्टब बने हैं। अगला प्रश्न, यूरोप के वीजा मुक्त शेंगेन जोन में शामिल होने वाला अंतिम पश्चिम बाल्कन राष्ट्र कौन बना है? तो ये बना है कोसोवो। अगला प्रश्न है, भारत की जन औषधि पहल में शामिल होने वाला पहला देश कौन बना है? तो ये बना है मॉरिशस। अगला प्रश्न, भारतीय भेषज संहिता मानकों को मान्यता देने वाला पहला स्पेनिश भाषी देश कौन बना है? तो ये बना है निकारागुआ। अगला प्रश्न, भारत और किस देश के बीच आतंकवाद, मादक पदार्थों की तस्करी और मनी लॉन्ड्रिंग जैसे मुद्दों पर सहयोग को मजबूत करने हेतु होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग 2024 का आयोजन हुआ? तो ये भारत और अमेरिका के बीच हुआ था। अगला प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2024 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को इसमें जो है बयालीसवां स्थान मिला है। कार्यस्थल पर हिंसा और उत्पीड़न को समाप्त करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन कन्वेंशन का अनुसमर्थन करने वाला पहला एशियाई देश कौन बना है? तो ये बना है फिलीपींस।
इंडस शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो देखेंगे इंडस एक्स शिखर सम्मेलन 20 से 21 फरवरी के बीच नई दिल्ली में किया गया था। यह इस सम्मेलन का कौन सा संस्करण था? तो यह इस सम्मेलन का जो है दूसरा संस्करण था, यह भी याद रखिएगा। इंडस एक्स का पूर्ण रूप क्या है? तो इंडस का मतलब होता है India US defence acceleration ecosystem. किस देश में चक्रवात किरली ने भारी तबाही मचाई है? देखेंगे जनवरी 2024 में किरली जो चक्रवात था ये ऑस्ट्रेलिया में आया था और यह कैसा चक्रवात था? तो ये एक प्रकार का उष्णकटिबंधीय चक्रवात था। अगला प्रश्न, अफ्रीकी देश लाइबेरिया के राष्ट्रपति का पद किसने ग्रहण किया? तो ये है जोसेफ बोकाई। युगांडा में कौन सा शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया? तो युगांडा में देखेंगे तीसरा दक्षिण शिखर सम्मेलन जो है आयोजित किया गया था। इस शिखर सम्मेलन का केंद्रीय विषय क्या था? तो इस शिखर सम्मेलन का केंद्रीय विषय था लीविंग नो वन बिहाइंड। इस शिखर सम्मेलन के प्रतिभागी कौन है? तो तीसरे दक्षिण शिखर सम्मेलन के जो प्रतिभागी हैं ये जी सेवेंटी सेवन के सदस्य देश हैं और इसके साथ चीन भी है। किस देश के तीन शहरों या नगरों ने 22 जनवरी 2024 को अयोध्या राम मंदिर दिवस के रूप में घोषित किया है? तो ये है कनाडा देश और इसके तीन शहर हैं क्रैम्पटन, माफ करिएगा ब्रैम्पटन, ओकविले तथा ब्रेंटफोर्ड। अगला प्रश्न, ग्वाटेमाला के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे शपथ ली है? तो ये है बर्नार्डो एरेवलो। आगे है कौन डेनमार्क के नए सम्राट बने हैं? तो 14 जनवरी 2024 को डेनमार्क के नए सम्राट फ्रेडरिक दसम बने हैं, ये भी याद रखिएगा। भारत ने किस देश में भारत पार्क स्थापित करने की घोषणा की है? तो ये है संयुक्त अरब अमीरात। फ्रांस के सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ये बने हैं गैब्रियल अट्टल। अगला प्रश्न, किस देश ने भारत में हरित ईंधनों पर गठबंधन की घोषणा की है? तो ये है डेनमार्क। इस गठबंधन का नाम क्या होगा? तो इस गठबंधन का नाम है जी एफ ए आई, यानी कि ग्रीन फ्यूल्स अलायंस इंडिया। अगला प्रश्न, सुक्सेस मसारा को किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो 1 जनवरी 2024 को सुक्सेस मसरा जो है ये चार, चार देश के जो है प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं। आज का अंतिम प्रश्न, Sheikh Mohammed Sabah Al Salem Al Sabah को किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो ये बनेंगे कुवैत के।